हाँ तो गाइज यहर आप सब ना मेरी एक बात से डेफिनेटली एगरी करोगे कि हमारी आज की जो लाइफ है ना वो बहुत ही जदा हैक्टिक हो गई है अगर आप एक वरकिंग परसन हो तो आपका सारा दिन काम में निकल जाता है अगर आप एक स्टुडेंट ओ स्कूल टू है और वो भी अगर आपको अच्छी क्वालिटी का मिल जाए ना तो बहुत ही काम की बात हो जाएगी तो अगर आप म्यूजिक सुनना पसंद करते हो अगर आपको कंफर्टेबल लिसनिंग पसंद है तो मैं आज आपके लिए एक स्पीकर लेकर आया हूं उमीवा का 525X हां तो भाई सबसे पहले उमीवा के बारे में बात कर लेते हैं यह सब ब्रेंड है अबेज का जो की काफी बढ़िया आडियो स्पीकर बनाते हैं यहां पर ना लॉंच से पहले मेरे पास यह स्पीकर आ गया था और कंपनी ने मेरे को सेंड करके यह बुला साही भाई आप इसमें बताओ कि कमी क्या है बहुत ही कम कंपनी होती है जो की अपने प्रोड़क्ट में विश्वाश रखती है और उसे इंप्रूव करना चाहती है चैलेंज लेती है कि हमने उसे इंप्रूव करना तो यह एक बहुत अच्छी बात है स्टार्ट करूंगा इसकी बिल्ड क् चीप नहीं लगाया गया वायर क्वालिटी उठालो मटेरियल उठालो यह कोई स्पॉंसर्ड वीडियो नहीं है अगर आप इसे रियल लाइफ में भी देखोगे आपको पता चल जाएगा यहां पर जो अटेच्मेंट्स आती हैं साथ में केबल जाती है वो भी बहुत हो रादी हमेत जदो कर्न लगोतायों दो समझो के दाता ने सुखाड़े करते हुआ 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 है दोस्तो अब ना आपने इसका साउंड सुन लिया है और आपको इसके में पॉइंट्स के बारे में पता चल चुक है अगर मैं थोड़ा से एक्स्प्लेइन करूँ ना तो यहां पर कंपनी ने आपको सीधा बताया कि अगर आप एक गूड लिसनर हो अगर आपको यह music quality के बारे में पता है तो यह speaker आपके लिए है यह बहुत ज़्यादा loud नहीं है ऐसा नहीं कि आप अपने घर में बजाओगे तो प्रोसी जो है उठ जाएंगे मेरे को बहुत गंदा लगता है जब कोई आवाज उची करके सुनता है यह आपकी comfortable listening के लिए है आप घर आप से सुनो आपका सर नहीं दर्द होगा यह warm sound signature है तो आप लंबे समय के लिए सुन सकते हो आप बिल्कुल भी uncomfortable feel नहीं होगे please दियान रखना यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा loudness देखने को नहीं मिलेगी बहुत adequate जो है loudness है काफी मज़ा आएगा यहाँ पे आपको warm sound signature देखने को मिलता है ठीक है थोड़ इसी treble को कम रखा गया ताकि आप आराम से सुन पाओ इसकी जो bass है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है इसकी USP यह है कि आप long time तक इसमें गाने वगएरा सुन सकते हो एंड इसकी bass बहुत कमाल की है एक ना bass होती है काफी पंची काफी hard bass होती है वो आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी इसकी bass काफी full है अगर आप कोई ऐसा music सुन रहे हो जिसमें bass बिल्कुल भी नहीं आपको bass पसंद है यहाँ पर आपको एक switch दिया गया जिससे आप bass को increase कर सकते हो suppose करो आप कोई quality वगएरा सुन रहे हो या क्लासिकल music आप उसमें bass add कर सकते हो मेरे को सबसे बढ़िया चीज क्या लगी कि जब आप bass को increase भी कर देते हो ना तो इसके vocals बिल्कुल भी disturbed नहीं होते यहर आज कलना इस company की वज़े से मेरी जो sound की preference है वो काफी increase हो गई है मैं बहुत अच्छी quality का sound सुनना पसंद करता हूँ यहाँ पर vocals काफी अच्छी है, highs काफी अच्छी है यह आपको बहुत crispy sound produce नहीं करके देगा काफी soft sound है, आप रात को सुनोगे, आपको मज़ा आएगा आप इस sound को feel करोगे, ठीक है इसलिए मैंने पहले बोला था, आप बड़े ही मज़े से इसे सुन सकते हो साथ में इसकी base बहुत ही ज़्यादा अच्छी है और फिर से आपको बता दू कि loudness इतनी कमाल की नहीं है बट जो यह offer कर रहा sound signature, warm sound signature वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है, जिससे मेरे को कोई भी complaint नहीं है जितना ज़्यादा मैंने इसे use किया, मेरे को sound उतना ही ज़्यादा अच्छा लगा है यहाँ पर उसके बाद मैं बात करूँ, इसके connectivity option की हर बार की तरह आपको Bluetooth की range काफी अच्छी मिल जाती है AUX, USB सभी तरह के options यहाँ पे available है and definitely last में मैं बस यही कहना चाहूंगा कि 3000 रुपे के budget में एक यह बहुत कमाल का speaker है अगर आपका sound quality में taste बहुत अच्छा, आप definitely इसे buy कर लेना 3000 रुपे का यह speaker है, description box में मैंने link दी, आप definitely इसे पसंद करोगे जब लोगें इसे पूरा time देना, आपका जो experience है, वो काफी enjoyable हो जाएगा वीडियो अच्छा लगा, please like कर देना, comment, query, question, कुछ भी है नीचे comment section में मैं आपसे मिलता हूँ अगले ही वीडियो में